नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त aman bhagat और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप कैसे करके बड़े ही आसानी से कोई भी ऑपरेटर के Sim Card को लॉक कर सकते हो। हाँ दोस्तों, आपने एकदम सही सुना, अगर आपके पास कोई भी ऑपरेटर का Sim Card है वर्ल्ड वाइड में कोई भी ऑपरेटर का, तो आप उसको बड़े ही आसानी से लॉक कर सकते हो। तो वीडियो पूरा ध्यान से देखना और जो जो स्टेप्स मैं बताऊंगा सब कुछ ध्यान से सुनना और मतलब कि एकदम कान खुले करके आंख खुले करके देखना और सुनना, क्योंकि इधर अगर आप थोड़ा सा भी मिस्टेक करते हो तो आपका होगा क्या कि आपका Sim Card पूरे तरीके से लॉक हो जाएगा। और आपको अगर अच्छे से समझ में नहीं आया कि आप कैसे खोलोगे उसको, तो होगा क्या कि आप उसे खोल भी नहीं पाओगे और आपका Sim Card जो कि पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगा, मतलब पूरा ख़राब हो जाएगा। फिर आपको लास्ट में नया Sim Card ही निकलवाना पड़ेगा, ठीक है, आपका पुराना Sim Card पूरे तरीके से ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए वीडियो में जो जो स्टेप्स मैं बताऊंगा ध्यान से देखना और सुनना, ताकि आप जो कि है sim lock के प्रोसेस को बहुत ही ध्यान से और अच्छे से कर पाओ एंड आपको कोई भी प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े एंड आपका जो Sim Card है कभी भी पूरे तरीके से परमानेंटली लॉक ना हो या ख़राब ना हो। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखना, ठीक है। तो sim lock करने के फायदे क्या होते हैं सबसे पहले हम वो जान लेते हैं। तो देखो, sim lock करने का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आप अगर अपने Sim Card में लॉक लगा देते हो तो उसके बाद जो कि है वो Sim Card कहीं पे भी किसी के भी पास चल भी जाता है तो उसका मिसयूज नहीं हो पाएगा, ठीक है। जैसे होता क्या है कि कभी कभी हम लोग का फ़ोन कहीं गुम हो जाता है, कहीं खो जाता है, चोरी हो जाता है, तो उस केस में क्या रहता है कि आपका फ़ोन तो गया तो गया, वो तो छोड़ो गया, ठीक है, पर उसके साथ में आपका Sim Card का भी मिसयूज़ होने का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। और जैसे कि आप सबको पता होगा आज के टाइम पे हमारा जो बैंक अकाउंट होता है वो Sim Card से लिंक रहता है और हमारा सभी डॉक्यूमेंट जो हम लोग का आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, गैस कनेक्शन है, जो भी चीज़ आप बोलो सब कुछ हम लोग का मोबाइल नंबर से लिंक रहता है। और आपके मोबाइल नंबर को अगर कोई चुरा लेता है तो उसका मिसयूज करके आपके अकाउंट के पैसे भी खाली कर सकता है और आपके कोई भी डॉक्यूमेंट का ओटीपी वगैरह लेके कुछ भी मिसयूज वाला गलत काम कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए आपको सिम को लॉक करके रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पर आप लॉक करके रखोगे तो जो जो वीडियो में मैं स्टेप्स बता रहा हूँ सब कुछ ध्यान से देखना, ताकि आप जो कि है सेफ तरीके से उसे लॉक और अनलॉक कर पाओ एंड आपको कोई भी प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप सही से वीडियो नहीं समझोगे और आप अगर कुछ भी गलती कर देते तो सीधा आपका सिम जो कि लॉक हो जाएगा, उसमें पीयूके लग जाएगा। अगर पीयूके लग जाता है तो उसके बाद अगर आप वहाँ पे भी गलती कर देते हो, वहाँ पे भी अच्छे से नहीं कर पाते हो, पीयूके नहीं खोल पाते हो, तो उसके बाद आपका जो सिम है वो परमानेंटली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। फिर आपको जो कि नया Sim Card ही लेना पड़ेगा, ठीक है। तो जो जो स्टेप्स मैं बताऊंगा सब कुछ ध्यान से सुनना। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सीखते हैं कि कैसे करके Sim Card को लॉक किया जाता है। दोस्तों तो जैसे कि आप देख सकते हो अभी मैं अपने फ़ोन स्क्रीन पे आ चुका हूँ और अभी जो कि है मैं आपको लाइव पूरा प्रोसेस सिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे करके आप अपने किसी भी Sim Card को लॉक या अनलॉक कर सकते हो। एक बार आप अपने Sim Card को लॉक कर देते हो तो उसके बाद जो कि है आपका Sim Card को आपके फ़ोन से निकाल के अगर किसी दूसरे फ़ोन में भी लगा लेता है, चाहे वो छोटा से छोटा कीपैड फ़ोन हो या स्क्रीन टच फ़ोन हो, तो फिर भी वो जो Sim Card है उसमें लॉक लगा ही रहेगा। एंड आपका जो Sim Card है वो तभी खुलेगा जब आप जो कि है वो सही उधर में पिन डालोगे, नहीं तो वो जो कि है लॉक के लॉक ही रहेगा और बाद में पीयूके मांगेगा, पीयूके भी आप नहीं डाल पाओगे, तो परमानेंटली डिस्ट्रॉय हो जाएगा Sim Card, ठीक है। तो यही फायदा होता है Sim Card Lock करने का। तो चलिए अब सीखते हैं कि कैसे करके Sim Card को लॉक किया जाता है। तो आपको क्या करना है, आपके पास नो मैटर जो भी फ़ोन हो, चाहे आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन हो या कोई भी कीपैड उपैड वाला है, जो भी फ़ोन आजकल मैक्सिमम फ़ोन में आप कह सकते हो कि जो Sim Card Lock है वो आता है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादातर फ़ोन में आता ही है Sim Card Lock. तो Sim Card Lock को करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके फ़ोन में Sim Card लगा रहना चाहिए जिस Sim Card को आप लॉक करना चाहते हो। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में एक Sim Card है जो कि मेरे पास वी आई का Sim Card है, ठीक है। आपके पास हो सकता है कोई भी दूसरे ऑपरेटर का भी Sim Card हो। तो आपको सिंपली जो कि है सिम लगा होने के बाद आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स खोल लेना है। एंड सेटिंग्स खोलने के बाद आपको जो कि है इधर Sim Card Lock वाला ऑप्शन रहता है वो खोज लेना है, ठीक है। तो आप, अगर आपके पास कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड फ़ोन में जब आप सेटिंग खोलते हो तो ऊपर में आपको ये सर्च बार देखने को मिलता है। आपको सर्च बार पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको जस्ट लिख देना है Sim Card Lock, ठीक है। आप खाली सिम कार्ड लिख के सर्च करोगे तो अपने आप आ जाएगा Sim Card Lock वाला ऑप्शन। आपको इस पर क्लिक कर देना है Sim Card Lock. जब आप इस Sim Card Lock पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो लिखा हुआ है लॉक Sim Card, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो ये ऑन करने वाला खुलेगा नहीं, पहले आपको चूँकि इधर पिन मांगेगा, ठीक है। तो इधर में हो सकता है कि अगर आपका जियो या कोई ऐसा ऑपरेटर हो जो कि अपने तरफ से कोई लॉक लगा के नहीं देता है सिम पे, ठीक है, मतलब कोई पिन लगा के नहीं देता है, तो उस केस में आप इधर क्लिक करने के बाद आप जो भी पिन डालोगे तो आपका जो पिन है वो परमानेंटली सेट हो जाएगा। पर बहुत सारे ऐसे भी ऑपरेटर हैं जिनका बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी की तरफ से एक पिन दिया रहता है, ठीक है। वो पिन अगर आप इधर नहीं डालोगे तो अगर आप गलत पिन इधर डाल दिए तो आपका जो Sim Card है ऐसे ही लॉक हो जाएगा, फिर पी यू के मांगेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले देखना है कि भाई आपका Sim Card में कंपनी की तरफ से डिफ़ॉल्ट से कोई लॉक लगा हुआ आता है या नहीं आता है, ठीक है। अगर कोई भी लॉक वाला नंबर अगर लगा हुआ आता है तो आपको वो पिन डालना है। मैक्सिमम जो ऑपरेटर्स रहते हैं इंडिया में, ठीक है, उनका जो आ, मतलब कि लॉक का सिम सिम लॉक का जो पिन रहता है बाय डिफ़ॉल्ट वो रहता है वन टू थ्री फोर या तो जीरो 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 जीरो। तो जैसे कि इधर देखो मेरा वी आई का है तो इधर मैं जीरो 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 डाल के ट्राई करता हूँ एक बार। तो इधर मैंने चार जीरो डाला एंड ओके पे क्लिक कर दिया। तो जैसे कि आप देख सकते हैं incorrect SIM pin code and two attempt remaining, ठीक है। मतलब कि अभी जो मैंने जीरो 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 डाला है ये गलत है, इधर लिखा गया, ठीक है। और अभी हमारे पास जो कि खाली दो अटैम्प्ट ही बचा, मतलब एक अटैम्प्ट मैंने ट्राई कर दिया और दो बार और अगर मैं इधर गलत कर देता तो सिर्फ फिर जो कि मेरे सिम में पी यू के लग जाएगा। पी यू के लगने के बाद क्या होता है कि उधर में जो कि है Sim Card पूरे तरीके से एक तरह से आप कह सकते हो लॉक ही हो जाएगा, ठीक है। एंड जो पी यू के रहता है वो डिफरेंट चीज़ रहता है, वो सिम लॉक का पिन नहीं रहता, वो दूसरा पिन रहता है। वो पिन आपको Sim Card के ऑपरेटर की तरफ से मिलता है, वो जब तक आप नहीं डालोगे तो आपका फिर सिम खुलेगा नहीं। और पी यू के भी अगर आप आठ नौ दस बार अगर गलत डाल देते हो लगातार तो आपका जो Sim Card है वो पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगा, एकदम बर्बाद हो जाएगा। फिर आपको नया Sim Card निकलवाना पड़ेगा। अगर आपको सेम नंबर चाहिए तो वो नया Sim Card ही आपको निकलवाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए आपको ये सब ध्यान से करना है जो भी करना है। तो अगर आप लॉक करना चाहते हो सिम तो, तो इधर में आप फिर से क्लिक करना है। एक अटैम्प्ट तो मैंने गलत कर दिया, फिर दूसरा अटैम्प्ट में जो कि है अगर आपका जीरो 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 काम नहीं करता है तो आप वन टू सॉरी वन टू थ्री फोर, ठीक है, वन टू थ्री फोर डाल के ओके कर देना। तो जैसे कि आप देख सकते हो वन टू थ्री फोर मेरा ले लिया और इधर जो कि है हमारा लॉक लग चुका है, ऑन हो चुका है, ठीक है। तो मैंने जो कि है sim lock का जो मेरा डिफ़ॉल्ट था वी आई का वो निकला वन टू थ्री फोर। ऐसे आपका हो सकता है जीरो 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 निकले या वन टू थ्री फोर निकले या कुछ और भी हो सकता है, ठीक है। ये मैं गारंटी नहीं दूंगा कि वन टू थ्री फोर या जीरो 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 ही रहेगा, उसके अलावा कुछ और भी रह सकता है। और आपको मैंने जैसे कि बताया कि दो तीन अटैम्प्ट ही रहता है, अगर आप दो तीन अटैम्प्ट में अगर सही पिन नहीं डाल पाए तो आपका सिम ऐसे भी लॉक हो जाएगा, फिर पी यू के मांगता है, ठीक है। तो अगर आपका सिम मान लो लॉक हो जाता है और पी यू के मांग रहा है तो उस केस में आप क्या करोगे? तो अगर आपका सिम अगर ऐसे उल्टा पुल्टा डाल के अगर लॉक हो जाता है और पी यू के मांग रहा होता है तो पी यू के खुलाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, जिस कंपनी का आपका सिम है उस कंपनी में आपको कॉल करना पड़ता है। आप दूसरे किसी का अपने फ्रेंड्स का फैमिली का वो सेम सिम जिस, जिस जिसके पास है, ठीक है, सेम कंपनी का, मान लो मेरा वी आई का सिम है, अभी मेरा वी आई का sim lock हो गया, इसमें पी यू के मांग रहा है, ठीक है। तो उस केस में पी यू के के लिए हम लोग को कस्टमर केयर में उन, उनका बात करना पड़ेगा। अब कस्टमर केयर में आप कैसे बात करोगे, भाई इधर मेरे पास फ़ोन में जो वी आई का सिम लगा वो तो लॉक हो गया, तो अब मैं जो कि है किसी भी दोस्त को या जान पहचान वाले को पकड़ूंगा जिसके पास वी आई का सिम है, एंड उधर से जो कि है मैं कॉल लगाऊंगा कस्टमर केयर में, एंड कस्टमर केयर में मैं उनको बोलूँगा कि भाई मेरा ये नंबर है और ये नंबर पे पी यू के लग गया है। तो जब बोलेंगे पी यू के लग गया तो फिर वो लोग जो कि उसको खोलने के लिए आपको एक कोड देंगे, ठीक है, पी यू के कोड। जब जब आप पी यू के कोड डालोगे तो वो अनलॉक हो जाता है, ठीक है। और पी यू के कोड डालने के लिए एक मतलब कि पूरा प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ता है, मतलब कि कस्टमर केयर वाले को आप कॉल किया ऐसे पूछे तो कोई भी पी यू के कोड आपको ऐसे नहीं बता देंगे, वो आपका वेरिफिकेशन करेंगे कि आप ही जेन्युइन बंदे हो कि नहीं, ठीक है, मतलब आपका ही Sim Card है या नहीं। वो लोग हो सकता है कि आपसे जो कि आपका डेट ऑफ बर्थ पूछ ले, जो आपके डॉक्यूमेंट पे दिया है जब आपने सिम लिया था जो डॉक्यूमेंट से, तो वो डॉक्यूमेंट का डेट ऑफ बर्थ पूछ ले, आपका डॉक्यूमेंट पे नाम क्या है वो पूछ ले, आपका फुल एड्रेस क्या है वो पूछ ले, ठीक है, या कुछ और भी पूछ सकते हैं, मतलब कि हो सकता है आपका जो Sim Card है उसका सीरियल नंबर क्या है, मतलब कि Sim Card जब आप निकालोगे ना तो Sim Card के ऊपर सीरियल नंबर लिखा रहता है, वो पूछ लेते हैं, मतलब कुछ भी पूछ सकते हैं, उन लोगों के ऊपर टोटली डिपेंड करता है। अगर आप सही आंसर देते हो तब जाके वो लोग जो कि आपको पी यू के कोड बताएंगे आपका Sim Card का। जैसे ही आप पी यू के कोड को डालोगे तो आपका जो Sim Card है वो खुल जाएगा, ठीक है। तो ये होता है। और बाकी अभी तो मैंने इधर लॉक सिम कर दिया है, अगर आपका पिन सही होता है आपका लॉक सिम हो जाता है तो आपको तो भाई पिन पता चल गया। अब आप चाहते हो कि भाई वो पिन नहीं रखना, मुझे पिन को चेंज करना है, डिफॉल्ट पिन जो कंपनी की तरफ से आता है वो नहीं रखना है, मुझे चेंज करना है। तो उस केस में क्या करोगे, जैसे कि हमारा कंपनी की तरफ से वन टू थ्री फोर आया था, मैंने वन टू थ्री फोर इधर डाला तो इधर हमारा लॉक हो गया है, ठीक है। अगर मेरे को इधर चेंज करना है तो इधर जो कि चेंज सिम पिन है इस पर आप इस पर क्लिक करना। तो आप सबसे पहले जो कंपनी की तरफ से पिन आया था उसको डाल देना है। मेरा वन टू थ्री फोर आया था, मैं वन टू थ्री फोर अभी इधर डाल देता हूँ एंड ओके पे क्लिक कर देता हूँ। ओके पे क्लिक किया। अब इधर हमसे जो कि ये नया पिन पूछ रहा है जो हम लोग पिन सेट करना चाहते हैं। मान लो अभी मैं नया पिन सेट कर देता हूँ जीरो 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 जीरो, ठीक है। नया पिन मैंने लगा दिया जीरो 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 जीरो। अब ओके पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। फिर से पूछ रहा है वही पिन को कंफर्म करने के लिए, एक पिन आपसे दो बार पूछेगा कंफर्म करने के लिए, फिर से वही पिन मैं दोबारा से डाल दूंगा जीरो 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 जीरो, ठीक है। डाल दिया एंड ओके पे क्लिक कर दिया। तो हमारा जो पिन है वो सक्सेसफुली चेंज हो गया, इधर लिखा गया, ठीक है। अब देखो, अब मैं आपको एक मैजिक दिखाता हूँ। अभी तो देखो नेटवर्क भी है, सब कुछ है, अगर मैं कॉल वगैरह भी लगाऊंगा सब कुछ लगेगा। पर अभी अगर मैं इस फ़ोन को देखो, अभी आपके सामने देखो मैं स्विच ऑफ कर दे रहा हूँ, ठीक है।
या ऐसा भी हो सकता है कि अगर मान लो मैंने सिम निकाल दिया फिर से लगा दिया, तो जो भी हो सकता है, ठीक है। केस फ़ोन स्विच ऑफ हो गया, देखो पूरा ऑफ है। अब मैं इस फ़ोन को ऑन करूँगा, फ़ोन ऑन हो रहा है, थोड़ा सा वेट करते हैं ऑन होने का। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है वो ऑन हो गया और इधर जैसे कि आप देख सकते हो हमसे जो कि इधर पिन मांग रहा है, ठीक है। जो हम लोग का Sim Card का लॉक हुआ है उसका जो पिन है वो मांग रहा है, ठीक है। ऐसे हो सकता है कि ये फ़ोन से सिम निकाल के मैं दूसरे किसी फ़ोन में भी लगा दूँ या कहीं पे भी मैं सिम डालूंगा ना तो सिम ऐसे वर्क ही नहीं करेगा। इधर जो कि लॉक मांगेगा, जब तक लॉक का पिन नहीं सही से डालूंगा तब तक वो वर्क नहीं करेगा। और बाकी अगर आप इधर बहुत बार अगर गलत पिन ट्राई करते हो ना यहाँ पे भी, तो होगा क्या कि पी यू के लग जाएगा। फिर वो पी यू के लगने से आपको कस्टमर केयर में बात करके अपना वेरिफिकेशन करा के पी यू के लेके इधर डालना पड़ेगा, तब जाके खुलेगा। और अगर पी यू के भी दस बारह बार अगर आठ नौ दस बारह बार अगर गलत डाल देते हो तो आपका जो सिम है परमानेंटली मतलब कि बंद कर दिया जाता है, एकदम ब्लॉक कर दिया जाता है। फिर आपको नया Sim Card ही निकलवाना पड़ता है, ठीक है। अगर आपको सेम नंबर अगर निकलवाना है तो फिर आपको वही सेम डॉक्यूमेंट, जो डॉक्यूमेंट्स आपने पुराना सिम लिया था वही डॉक्यूमेंट्स है वही पर्सन को जाके निकलवाना पड़ेगा, तब जाके निकलेगा, नहीं तो निकलेगा नहीं, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। तो बहुत केयरफुली सब प्रोसेस करना। तो इधर जैसे कि मैंने अभी जो पिन बनाया था वो बनाया था जीरो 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 जीरो, तो इधर डालते हैं वही सेम पिन मैंने डाला एंड इधर राइट पे क्लिक किया। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो Sim Card का पिन है वो अनलॉक हो गया। अब इधर जो कि ये तो मेरा फ़ोन का पिन है, ठीक है, मेरा फ़ोन का जो लॉक है वो, अब मैं फ़ोन का लॉक भी अपना डाल देता हूँ एंड आपको खोल के दिखाता हूँ पूरा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने फ़ोन का भी लॉक डाल दिया। अब मैं इधर राइट पे क्लिक करता हूँ तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है वो पूरे तरीके से खुल गया है एंड ऊपर हमारा नेटवर्क भी आ चुका है, ठीक है। तो आप इसी तरीके से Sim Card का जो पिन रहता है उसको सेट कर सकते हो एंड आपका Sim Card को लॉक कर सकते हो। बाकी ये तो हो गया लॉक। अब मान लो आपको अगर लॉक नहीं रखना है, लॉक आप हटाना चाहते हो Sim Card से, तो वो कैसे करके हटाओगे? तो फिर से आपको सेटिंग पे क्लिक करना है एंड फिर आपको वही वाले जगह पे चल जाना है। सेटिंग के सर्च बार पे आप क्लिक करके इधर सर्च कर देना Sim Card Lock, ठीक है। Sim Card Lock, आ, ये देखो Sim Card Lock है, इस पर मैंने फिर से क्लिक किया, फिर इधर Sim Card Lock पे क्लिक किया एंड इधर जो ये बटन ऑन है इसको आपको सिंपली ऑफ कर देना। ऑफ करोगे तो फिर से आपको पिन मांगेगा, जब तक आप सही पिन नहीं डालोगे तो ये ऑफ नहीं होगा, ठीक है। तो इधर मैं सही पिन इधर डाल देता हूँ, चार जीरो था, हमने चार जीरो डाला एंड ओके कर दिया। तो हमारा जो Sim Card का पिन का लॉक है वो अभी ऑफ हो गया है, ठीक है। तो अभी हम लोग का Sim Card पे कोई लॉक अगर ऐसा नहीं रहेगा तो हमारा Sim Card जो कि है कोई पिन नहीं मांगेगा जब भी आप स्विच ऑफ ऑन करोगे या आपका Sim Card कहीं पे भी लग जाएगा। पर वो ऑप्शन अगर ऑन रहेगा तो आपसे पिन मांगेगा ही मांगेगा, ठीक है। तो आप ऐसे ही करके बड़े ही आसानी से अपने किसी भी Sim Card को लॉक कर सकते हो। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।